Hello everybody, welcome back to channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले वर्ल्ड कप के पहले मुकाबले के बारे में, जो कि इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच खेला जाएगा पाँच अक्टूबर अहमदाबाद में। काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि वर्ल्ड कप की वीडियोस कब तक आएगी, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द सारी वीडियोस को पोस्ट कर दिया ताकि आप जल्दी से अपनी ट्रेडिंग शुरू कर सको और अर्ली ट्रेडिंग के जो प्रॉफिट्स हैं वो भी आप अर्न कर सको, राइट। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, शुरू से लास्ट तक देखो और समझो, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। Telegram का चैनल भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर Telegram भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर सारे आपको अपडेट देखने को मिल जाएंगे, राइट। तो फटाफट शुरू करते देखो इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच अगर मुझे चूज़ करना हो, स्टेटिस्टिकली देखा जाए तो इंग्लैंड ज़्यादा मजबूत दिख रही है, हालांकि दोनों टीमें काफ़ी मजबूत हैं, कोई भी एक दूसरे पर पलटवार कर सकती है, कोई भी जीत सकता है, ठीक है। पर स्टैटिस्टिकली अगर एनालिसिस के हिसाब से तो इंग्लैंड आप सभी को भी मजबूत लग रही होगी, राइट। इसका भी कुछ लॉजिक मैं आपको वीडियो के अंदर दूंगा। तो शुरू करते हैं, कौन से प्लेयर हमारे लिए प्रॉफिटेबल हो सकते हैं इस वर्ल्ड कप में। तो इंग्लैंड की बात करें तो पहला प्लेयर जो डेविड मालान काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और देखो इनका जो ग्राफ है ना ऑलरेडी काफ़ी हाई है, I mean इनका आप देख सकते हो, तो ये ऑलरेडी इन्होंने फोर्टी नाइन फिफ्टी परसेंट के आसपास प्रॉफिट दे दिया है, ठीक है। लेकिन अभी देखो अगर आपने इनको बाई किया ना, ओपन करते हुए नजर आएंगे मोस्ट प्रोबेबली, अगर आपने बाई किया तो एक ही मैच बचा, एक मैच के बाद ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएंगे। तो यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जैसे ही एक मैच के बाद ये सेल हो जाएंगे फिर आपको फिर दोबारा से बाई करना पड़ेगा। तो it's better कि आप एक मैच वेट कर लो, क्योंकि देखो आपको पता है बाई इन सेल के भी चार्जेस आपको देने हैं, तो जो कि ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास हो ही जाता है मिला जुला के। तो अगर आपके प्लेयर ने पाँच सात परसेंट ही प्रॉफिट दिया तो फिर एनी में आप नुकसान में ही चले जाओगे और फिर अगले मैच में आपको दोबारा से बाई करना पड़ेगा। तो it's better कि you should buy in the next match, right. दूसरे प्लेयर की बात करें जॉस बटलर, देखो जॉस बटलर को काफ़ी सारे लोग खेल, अ, बाई कर रहे हैं और इनके पास अभी भी दो मैचेस बचे और जॉस बटलर इंडिया के ग्राउंड में काफ़ी अच्छे खेलते हैं, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रहती है, ठीक है। तो अब बैटिंग ऑर्डर की बात करें ना दोस्तों, तो नंबर पाँच वगैरह पे आपको खेलते हुए नज़र आ जाएंगे। अब नंबर पाँच पे खेलने, हालांकि देखो मैं बताता हूँ बैटिंग आने के चांसेस तो पूरे ही रहते हैं, वनडे होने वाले हैं, पचास ओवर का मैच है, तो I mean batting तो मिल ही जाएगी और तेज़ तर्रार बैटिंग करेंगे अगर ओडीआई में तो सिक्सर के जो, अ, स्कोरिंग सिस्टम उसके हिसाब से तो प्रॉफिट देंगे ही देंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, जो भी मैं बता रहा हूँ ना दोस्तों फ्यूचर का बता रहा हूँ, मैं अभी सारे के सारे ट्रेड मैं फ्यूचर पे ही करने वाला हूँ और आपको भी सजेस्ट करूँगा कि फ्यूचर्स के ऊपर ही ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड करो, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो में बताया था कि फ्यूचर्स में इन कंपैरिजन टू सुपर ज़्यादा प्रॉफिट है, तो फ्यूचर में ही क्यों ना ट्रेड किया जाए जहाँ पर हमको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिले, ठीक है। तो मेरे हिसाब से देखो जॉस बटलर को आप कंसीडर कर सकते हो, नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए नज़र आएंगे मेरे हिसाब से। और यहाँ अगर परफॉर्मेंस करते हैं तो दो मैच में आपको, अ, फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट भी अगर बना के देते हैं तो काफ़ी अच्छी बात होगी। और ये एकमात्र स्टेबल प्लेयर हैं जो कि इंग्लैंड की तरफ से यहाँ पे टी, अ, इंडियन ग्राउंड्स पे अच्छा परफॉर्म करते हुए आ रहे हैं लगातार, चाहे वो आईपीएल की बात हो चाहे इंटरनेशनल मैचेस की बात हो।
बात करें मोइन अली, देखो मोइन अली जो है नंबर छः या सात पे बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, हालांकि स्पिनर्स हैं तो बॉलिंग भी करते हुए नजर आएंगे। मोस्ट प्रोबेबली ये शेयर करेंगे लियाम लिविंगस्टोन के साथ, पाँच पाँच ओवर शेयर करेंगे, या जो प्लेयर अच्छा बॉल कर देगा वो ज़्यादा बॉलिंग करते हुए नजर आएगा आपको मोइन अली और लियाम लिविंगस्टोन के बीच में। बात करें तो नंबर छः सात पे बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। देखो बैटिंग भी तेज़ तर्रार करते हैं, लेकिन लंबी पार लंबी पारी की उम्मीदें मत रखना इनसे। और हालांकि बॉलिंग कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है विकेट्स वगैरह भी निकाल सकते हैं, तो एज एन ऑलराउंडर आप हम इनको इनको ट्रीट करेंगे और हो सकता है कि यहाँ से आपको भी प्रॉफिट देखने को मिले। देखो मैं बहुत स्पेसिफिकली जो है ट्रेड करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैंने अभी तक डेविड मालान जो कि आपको अवॉइड करना है, Jos Buttler most probably avoid ही करना है, मोइन अली अवॉइड करना है। लेकिन अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं, पैसे बच जाते हैं, तो मैं बताता था कि इन प्लेयर को आप बाई कर लेना। जॉस बटलर को बाई कर सकते हो, मोइन अली के साथ भी जा सकते हो अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं या बच जा रहे हैं, ठीक है। डेविड विली देखो बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे अगर खेलते हैं तो, लीड लीड पेसर हो जाएंगे, बॉलिंग को लीड करते हुए नजर आएंगे और बैटिंग भी कर लेते हैं तो बैटिंग शायद ही आए इनकी और आती है तो फिर थोड़े बहुत रन भी बना सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल के लिए इनको भी अवॉइड करते हैं हम। लियाम लिविंगस्टोन की बात करें तो ये भी नंबर छः या सात में से किसी में भी बैटिंग करते हुए, और ये देखो ना लियाम लिविंगस्टोन और मोइन अली के बीच में ही कॉम्पिटिशन है। I mean इन दोनों में कोई नंबर ऊपर बैटिंग करने आएगा, कोई नीचे बैटिंग करने आएगा, किसको ज़्यादा बॉलिंग मिलेगी, किसी को कम बॉलिंग मिलेगी, दोनों को बराबर बॉलिंग मिलेगी। अगर इन दोनों में कैपेबिलिटी की बात करी जाए तो लियाम लिविंगस्टोन ज़्यादा कैपेबल है, हार्ड हिटर भी हैं, लंबे पारियां भी खेल सकते हैं और बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी करा लेते हैं, तो विकेट्स के भी चांसेस पूरे हैं। तो अगर आप बोलो कि मोइन अली और लियाम लिविंगस्टोन में चूज़ करने को, तो I will go with Liam Livingstone, आप भी इनके साथ जा सकते हो, ठीक है। तो अभी के तौर पे देखो तो मैंने एक प्लेयर जिनके ऊपर आप ट्रेड कर सकते हो, लियाम लिविंगस्टोन, ठीक है। अगले प्लेयर की बात करें बेन स्टोक्स। बेन स्टोक्स का देखो दोस्तों क्या है कि बॉलिंग मोस्ट प्रोबेबली नहीं कराएंगे और बैटिंग काफ़ी ज़बरदस्त कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम एक ऑलराउंडर के तौर पे देखें बेन स्टोक्स को तो वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल होते हैं। तो it's better कि हम किसी टॉप ऑर्डर बैट्समैन को चूज़ कर लें जो ज़्यादा स्टेबल हो in comparison to Ben Stokes. अच्छे बैट्समैन अभी देखा होगा आपने 182 की पारी खेली थी न्यूजीलैंड के अगेंस्ट में, काफ़ी ज़बरदस्त। तो हालांकि बैटिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा ना बेन स्टोक्स को इंडियन ग्राउंड्स पे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। और अगर बॉलिंग करते हैं तो हम इनको ज़रूर से ट्रेड में लेते हैं। तो अगर देखो बॉलिंग करते हुए नज़र आए तो आप इनको ज़रूर से ट्रेड में ले लेना, ठीक है। अगर नहीं आते बॉलिंग करते हुए नज़र तो फिर वेट करना और प्राइस थोड़ी कम जाए तो you can buy, ठीक है। क्रिस वोक्स को छोड़ दो एज अ लीड बॉलर, अगर डेविड विली या क्रिस वोक्स में कोई एक लीड बॉलर के तौर पे खेलेगा तो वो बैटिंग बॉलिंग दोनों भी कर सकते हैं और फ़िलहाल पे, फ़िलहाल तो मैं बॉलर्स के ऊपर ट्रेड करने अभी नहीं बोल रहा हूँ। सैम करन की भी वही हाल है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, एज एन ऑलराउंडर खेलेंगे और नंबर सात आठ पे बैटिंग, आठ पे बैटिंग करते हुए मोस्ट प्रोबेबली नज़र आ जाएंगे आपको। और वहीं बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग भी कराते हुए नज़र आ जाएंगे। फिलहाल मैं इनके ऊपर ट्रेड करने को अवॉइड कर रहा हूँ। मार्क वुड छोड़ दो, रिस टॉपली, आदिल रशीद ज़्यादातर लोग बाई कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे स्पिनर हैं और इंडियन ग्राउंड्स पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये प्लेयर है जिनको आप ज़रूर से देख सकते हो। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं अभी तक बॉलर्स के ऊपर ट्रेड करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। I am I am trying to trade on batsman and allrounders only. Okay, Harry Brook छोड़ दो, मोस्ट प्रॉब्ली खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। गस गस एटकिंसन छोड़ दो, जॉनी बेयरस्टो जरूर से बाई कर लेना। अभी ये लो पहला पिक जो कि मस्ट पिक में आते हैं, जॉनी बेयरस्टो इंडियन ग्राउंड पे ज़बरदस्त, आईपीएल में परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त है और अभी फॉर्म ख़राब चल रहा है, लेकिन कभी भी भाई बढ़िया प्लेयर है, फायर कर सकते हैं। ओपन करते हुए नजर आएंगे मोस्ट प्रोबेबली डेविड मलान के साथ। और देखोगे तो केवल और केवल दो मैचेस कंप्लीट हुए, तो ये हमारे तरफ से मस्ट पिक हो जाएंगे। देखो सेलिंग फास्ट के भी कैटेगरी में आ रहा है, तो इनको अभी से बाई करना शुरू कर दो। दूसरे प्लेयर हैं जो रूट, देखो जो रूट एक ही मैच बचा तो मैं बोलूँगा कि अभी आप अवॉइड कर सकते हो, लेकिन पैसे ज़्यादा हैं तो ज़्यादा बाई भी नहीं कर पाओगे, फाइव हंड्रेड शेयर्स ही बाई कर पाओगे सोलह के प्राइस पे, तो ज़्यादा आपके पैसे भी नहीं लगेंगे, तो आप जो रूट को कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। या तो फिर अगले मैच में बाई करो एक मैच के बाद, ठीक। बाकी सारे प्लेयर छोड़ दो जिनके ऊपर फ्यूचर्स अवेलेबल नहीं है। तो मस्ट पिक में मैं बता देता हूँ जॉनी बेयरस्टो आ जाएंगे और आदिल रशीद आप ले सकते हो मस्ट पिक में, अगर आप बॉलर की साइड जाना चाहते हो, नहीं जाना चाहते हो तो फिर छोड़ दो। जॉनी बेयरस्टो आ जाएंगे, लियाम लिविंगस्टोन और जॉस बटलर, ठीक है। ये तीन प्लेयर जो मस्ट पिक में आ रहे हैं। बाकी डेविड मलान अगले मैच में लेना, जब इनके पांच मैचेस कंप्लीट हो जाएं, जब अगला आईपीओ आएगा तब आप इनको बाई करना, ठीक है। अब बात करते हैं न्यूजीलैंड के साइड से, तो देखो ये सबसे पहले समझो नहीं, दोनों टीम्स में ऑलराउंडर्स भर भर गए हैं भाई। आउट ऑफ इलेवन प्लेयर्स अब मैं बता दूं कि न्यूजीलैंड के पास ऑलमोस्ट एट बॉलर्स हैं, आठ बॉलर्स हैं। आई मीन ऑलराउंडर बोल सकते हो भाई, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। ऑलमोस्ट आठ आठ प्लेयर्स ऑलराउंडर्स हैं, ठीक है। वहीं इंग्लैंड की बात करी जाए तो इंग्लैंड में भी बहुत सारे ऑलराउंडर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि कौन से प्लेयर के ऊपर ट्रेड करना है, कौन कौन ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है। फिर भी we are trying trying our level best कि हम अच्छे से अच्छे पिक्स को स्ट्रेटेज स्ट्रेटेजिक वाइज पिक कर पाएँ, राइट। डैरिल मिचेल की बात करें, ज़बरदस्त पिक होने वाले हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही तरफ से अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं लगातार देखा जाए तो न्यूजीलैंड के लिए। लेकिन अभी फ़िलहाल एक मैच बचा हुआ तो अवॉइड करो, नेक्स्ट मैच में आप इनको बाई ज़रूर कर सकते हो, मतलब सेकेंड मैच में।
बात करें ट्रेंट बोल्ट को तो भाई लीड पेसर के तौर पे खेलते हुए नजर आएंगे और मैंने फिर से बोला कि अगर आप बाई करना चाहते हो ट्रेंट बोल्ट को तो बाई कर सकते हो। हालांकि मैं अवॉइड कर रहा हूँ बॉलर्स को अभी इंडियन ग्राउंड्स पे। Okay, Will Young most probably open करते हुए नजर आएंगे किसके साथ, डिवॉन कॉनवे के साथ। तो Will Young के ऊपर भी आप ट्रेड कर सकते हो। हालांकि देखो उतना ज़्यादा स्टेबल प्लेयर नहीं है, मतलब स्टैट्स वगैरह देखा जाए तो ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है। मैंने 500 शेयर पहले ही बाई करके रखा था जब बांग्लादेश के अगेंस्ट में इनके मैचेस हो रहे थे, अच्छा परफॉर्मेंस किया था वहाँ पे, तो थोड़ी प्रॉफिट देखने को मिली। तो अगर आप ऐसे देखो ना कि ओपन करते हुए आ रहे हैं और इनको चांसेस ज़्यादा मिल रहे हैं तो आप इनको जा सक इनके ऊपर आप ट्रेड कर सकते हो। लेकिन अगर आप ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड ट्रेड करना चाहते हो, आई मीन ज़्यादा आप पैसे इधर उधर नहीं लगाना चाहते, आपके पास बहुत मिनिमम कैपिटल है, तो आप इनको ड्रॉप कर देना और आप इनके जगह पर आप डिवॉन कॉनवे के साथ जा सकते हो। Hundred and ten percent open करते हुए नज़र आपको आ जाएंगे और अच्छे प्लेयर हैं, ज़बरदस्त प्लेयर हैं, इंडियन ग्राउंड्स पे खेलने का तजुर्बा भी बहुत ज़्यादा है। तो आप डिवॉन कॉनवे के साथ हंड्रेड परसेंट जाओ। अभी से देखो सेलिंग फास्ट का भी ऑप्शन है और काफ़ी सारे लोग ट्रेड भी कर रहे हैं। अब बात करें तो केन विलियमसन, देखो केन विलियमसन के साथ भी जाओ, ओडीआई टॉप बैट्समैन है, ओडीआई में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है और इंडियन ग्राउंड्स पे एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा है केन विलियमसन को। लेकिन शायद ये पहला मैच मिस करेंगे, तो अगर मिस करते हैं तो छोड़ देना और अगर खेलते हैं तो बाई भी कर सकते हो। देखो मैंने तो बाई करके रखा हुआ है क्योंकि आपको पता है कि आप पहले बाई करोगे तो <clears throat> demand and supply के हिसाब से आपको प्रॉफिट देखने को मिलता रहेगा। तो बाई करके छोड़ दो, अगर आप पैसे हैं तो पहले मैच में नहीं खेलेंगे तो कोई बात नहीं, दूसरे मैच में तो खेलेंगे ना। एनीवे ये कैप्टन है और खेलते हुए नज़र आपको आ जाएंगे, तो वहाँ से आपको प्रॉफिट जरूर बना के देंगे। नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए भी नजर आएंगे। बात करें जेम्स नीसम की दोस्तों, तो जेम्स नीसम नंबर छः पे ऑलमोस्ट बैटिंग करते हुए नजर आएंगे और बॉलिंग भी कराते हुए नजर आएंगे। पाँच सात ओवर जरूर से बॉलिंग कराएंगे और मैं आपको बता दूं ये बॉलिंग कराएंगे तो विकेट जरूर से निकालते हैं, क्योंकि ऐसे मौके पे इनका इनको बॉलिंग दी जाती है जब जब इनके मेन बॉल बॉलर्स विकेट नहीं निकालते हैं, तो जेम्स नीसम को लाया जाता है और फिर बैट्समैन इनको हिट करने को देखते हैं और वहाँ ये अपना विकेट गंवाते हैं इनके अगेंस्ट में। तो ये काफ़ी अच्छे पिक होने वाले हैं बैटिंग बॉलिंग दोनों से। बैटिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त है भाई जेम्स नीसम की। नंबर छः पे बैटिंग करते हुए नज़र भी आ जाएंगे आपको, या नंबर पाँच पे भी खेलते हुए देख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> आ, बात करें चैपमैन छोड़ दो अभी के लिए, रचिन रविंद्र भी आप छोड़ सकते हो। देखो बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए नज़र आएंगे, लेकिन बैटिंग भी काफ़ी नीचे करने को मिलेगी नंबर सात या आठ पे, ठीक है। और वहीं बात करें सेंटनर, तो सेंटनर मस्ट पिक हो जाते हैं क्योंकि भाई जिस हिसाब से प्लेयर बैटिंग भी कर रहा है ना वो काफ़ी लाजवाब है। आई I mean mean, मैंने इनकी बैटिंग देखी, ऑलराउंडर के तौर पे अब खेल रहे हैं, अच्छी बॉलिंग भी रहेगी, स्पिनर है और इंडिया में खेलने के इन सीएसके के लिए खेलते हैं, इनको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस भी हो चुका है, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए बेस्ट हैं, तो आप इनको ज़रूर से बाई कर सकते हो। बात करें Matt Henry as a bowler, हम मैंने बोला कि ट्रेड नहीं करेंगे तो मैं अवॉइड कर रहा हूँ अभी के लिए। Lockie Ferguson, Devon Conway must pick है, ग्लेन फिलिप्स आप ज़रूर से बाई कर सकते हो, हालांकि ज़्यादा ट्रस्टवर्दी नहीं है भाई, ज़्यादा आप इनसे प्रॉफिट की उम्मीदें मत रखना। बैटिंग बॉलिंग दोनों कराते हुए नजर आ जाएंगे, बैटिंग नंबर पाँच पे या चार पे करते हुए नजर आएंगे आपको, खेलते हैं तो। और बॉलिंग से ज़्यादा नहीं, तीन चार पाँच ओवर तक आप उम्मीद कर सकते हो, स्पिनर के तौर पे बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बैटिंग से क्यों प्रॉफिटेबल है, क्योंकि जब खेलेंगे भाई लॉन्ग इनिंग खेल सकते हैं, तेज़ तर्रार रन बना सकते हैं, हाई स्ट्राइक रेट की वजह से प्रॉफिट आपको दे सकते हैं। टॉम लेदम फिलहाल अभी छोड़ दो, एक ही मैच बचा हुआ है। सोडी भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं बैटिंग बॉलिंग दोनों से, लेकिन कितने सारे प्लेयर्स आप बाई करोगे तो गिने चुने चार पांच प्लेयर ही बाई करो। इस सोडी को भी अभी अवॉइड करो। इस सोडी की जगह पर आप मिचेल सेंटनर को बाई कर सकते हो, वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल है। बात करें टीम तो सऊदी छोड़ दो, बाकी सारे प्लेयर देखोगे तो फ्यूचर्स अवेलेबल नहीं है। अब मैं आपको एक बार से न्यूजीलैंड का रिवा-, रिवाइज़ करा देता हूँ कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है। डैरिल मिचेल अभी छोड़ दो, अगले मैच में लेना। ट्रेंट बोल्ट भी छोड़ दो, Will young भी छोड़ दो, जेम्स नीसम बाई कर सकते हो, पहला मस्ट पिक प्लेयर हो गया, दूसरा केन विलियमसन मस्ट पिक, और तीसरा हो गया मिचेल सेंटनर मस्ट पिक, और चौथा हो गया डिवॉन कॉनवे मस्ट पिक, और ग्लेन फिलिप्स पैसे ज़्यादा हैं तो आप देख सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराते हुए नजर आएंगे, तो इनको भी आप मस्ट पिक में रख सकते हो, ठीक है। ये हमारे चार पांच प्लेयर्स हैं जो कि आप न्यूजीलैंड के साइड से ट्रेड कर सकते हो। इंग्लैंड की तरफ से मैं दोबारा रिवाइज़ करा देता हूँ, डेविड मलान छोड़ दो, जॉस बटलर आप, अ, मस्ट पिक में रख सकते हो, और लियाम लिविंगस्टोन मस्ट पिक में रख सकते हो, बेन स्टोक्स को आप कंसीडर कर सकते हो, पैसे हैं तो, otherwise you can leave him. और वहीं बात करें आदिल रशीद को, तो अगर आप बॉलर्स को ऊपर ट्रेड करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना छोड़ सकते हो। जॉनी बेयरस्टो मस्ट पिक में आ जाएंगे, इनको जरूर से बाय करना। जो रूट आप एक मैच छोड़ दो, सेकेंड मैच से इनके ऊपर जरूर से आ, ट्रेड करना जब इनका नया आईपीओ लॉन्च होगा। नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए मोस्ट प्रोबेबली नज़र आ जाएंगे, और हो सकता है जो रूट बॉलिंग भी कराते हुए नज़र आ जाएं, क्योंकि बॉलर्स की कमी है अभी फ़िलहाल इंग्लैंड में अगर देखा जाए तो, जिस हिसाब से मैंने एनालिसिस किया जो इनकी प्लेइंग इलेवन हो सकती है, तो जो रूट भी बॉलिंग भी करा सकते हो, बैट्समैन आप जानते हो किस लेवल के हैं, तो ज़रूर से बाई करना, ये दोनों मस्ट पिक हो जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आएगा, अच्छा लगा वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगर अगले भी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे अगर आप सब्सक्राइब करके रखते हो तो। अ, अगले जो अगला मैच है वो, अ, पाकिस्तान और नीदरलैंड का, जो कि मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, तो फिर उसमें बात करेंगे कौन प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो पाँच छः प्लेयर से ज़्यादा ट्रेड मत करो, अगर ज़्यादा पैसे हैं तो आप ज़्यादा प्लेयर्स बाय कर सकते हो, अदरवाइज़ कंसाइज रखो आप अपने पोर्टफोलियो को, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रॉफिट अर्न करोगे, राइट। तो मिलता है अगले वीडियो में, देखने के लिए धन्यवाद, जय हिंद।